Dr.Kalindi Shukla- मार्कण्डेयपुराण-दुर्गासप्तशती में टकराव और विवाद का निवारण इस विषय पर अपना शोधलेख प्रस्तुत करूंगी। वेद के दर्शन को समझने के लिए इतिहास और पुराणों का अध्ययन करना अतिआवश्यक है। सायण ने वेद भाष्य में लिखा है कि इतिहासपुराणाभ्यां वेदसमुपबृंहयेत् बिभेति अल्पश्रुतातयं माम प्रहरिष्यति। पुराण एवं इतिहास की कथाओं में प्रसंग कथाओं के माध्यम से वेद के दर्शन का उपबृंहण एवं विस्तार किया गया है और सरल प्रकार से प्रस्तुत किया गया है ताकि सामान्य जन भी वेद के पंडित भोग्य दर्शन को समझ सके। इतिहास और पुराण को जानने वाला ही वेद के दर्शन को यथार्थ रूप से समझ सकता है। इसीलिए मैंने ये पुराण का विषय पसंद किया है और दुर्गा सप्तशती के आधार पर पारस्परिक टकरावजन्य दुख की आत्यंतिक निवृत्ति के उपायों का प्रतिपादन यहाँ इस शोधलेख में अभिप्रेत है। दुर्गा सप्तशती में ऋषि सुमेधा, राजा सुरथ और समाधि नामक वैश्य, इन तीन पात्रों की कथाओं के माध्यम से वैदिक दर्शन की नींव पर संघर्ष के निवारण का उपाय दर्शाया गया है। जब देवी और आसुरी संपत्ति के साथ युद्ध होता है तब विश्व कल्याण के लिए आसुरी संपत्ति का नाश करना अनिवार्य बन जाता है। इस बात को प्रतिपादित करने वाले अनेक दृष्टांत हमारे ग्रंथों में पड़े हुए हैं, परंतु मनुष्य का जब आंतरिक दोषों की वजह से मद, मोह आदि आंतरिक शत्रुओं के कारण बाहरी दुनिया से संघर्ष होता है, तब आत्मनिरीक्षण एवं आध्यात्मिक चिंतन का सहारा लेकर संघर्ष का निवारण करना चाहिए। श्रीमद् भगवद गीता आतताइयों के विनाश एवं स्थूल युद्ध की प्रेरणा देता है, जबकि दुर्गा सप्तशती भक्ति के मार्ग द्वारा माया के उन्मूलन द्वारा टकराव के आत्यंतिक निवारण का प्रतिपादन करती है। देवी महात्म्य की कथा में इस कथा इस प्रकार है। स्वारुचि मनवंतर में राजा चैत्र वंश में जन्मा हुआ राजा सुरथ सारे पृथ्वी का अधिकार भोगता था, किंतु कोला विध्वंसी राजाओं के साथ युद्ध होने के दौरान इसके पास केवल अपना ही राज्य बचता है। वो अपने ही राज्य को अच्छे से संभाल रहा था, तब इनके दुष्ट मंत्रिया वो अधिकार भी उनसे ले लेते हैं। तब वो अपनी अपनी जान बचाने के लिए मृगया के बहाने अश्व को लेकर जंगल में चला जाता है और वहाँ सुमेधा ऋषि के आश्रम में पहुँचता है। वह वहाँ वो अपने ही जैसे एक उद्विग्न व्यक्ति को देखता है, उसके साथ बात करता है और बातचीत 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 से उसे पता चलता है कि ये समाधि नामक वैश्य है और इसे उनके पत्नी और संतानों ने धन की लालच से घर के निकाल दिया है। दोनों जिसने दुख दिया है इन्हीं को याद करके दुखी हो रहे हैं और उनके प्रति द्वेषपूर्ण चित्त होने की बजाय उनको स्नेह करते हैं और अपनी व्यथा का कारण ऋषि सुमेधा को पूछते हैं। तब ऋषि सुमेधा बताते हैं कि महामाया के प्रभाव से ही मनुष्य मोह और ममता की गर्ता में फंसता है। यही संघर्ष और टकराव का कारण है। सुमेधा महामाया के आविर्भाव, प्रभाव और चरित्र का वर्णन करने के लिए देवी के महाकाली, महालक्ष्मी एवं महासरस्वती इन तीन चरित्रों का वर्णन करते हैं। महामाया की महिमा के द्वारा सुरथ और समाधि को भक्ति अभिमुख किया जाता है। भक्ति से प्रतीत ज्ञान के द्वारा माया जनित काम, क्रोध, मद, मोह, लोभ एवं मत्सर आदि का निरसन यहाँ दर्शाया गया है। यह वेद सम्मत उपदेश रससभर प्रतीकात्मक कथाओं के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है और महेश्वरानंद जी ने इन कथाओं का सुंदर आध्यात्मिक अर्थघटन किया है। दुर्गा सप्तशती का प्रथम अध्याय उत्तम चरित्र है और योग निद्रा में विष्णु जब स्थित होते हैं तब विष्णु के कान से मधु और कैटभ दो असुर उत्पन्न होते हैं। उत्पन्न होते ही ये दोनों सामने कमल योमी योनि ब्रह्मा को डराने लगते हैं। तब ब्रह्मा विष्णु योग निद्रा की स्तुति करके विष्णु को जगाते हैं। जागने के बाद कोपायमान विष्णु दोनों असुरों के साथ पांच करीब पांच हजार साल तक बाहुयुद्ध करते हैं और इसके बाद इन दोनों का वध करते हैं। ये प्रतीकात्मक कथा का स्वारस्य यह है कि जब वेद श्रवण कान में ही रहता है, यथार्थ ज्ञान का प्रकाशन नहीं होता है, तब वो विद्वत्ता का मद बन जाता है। मधु का अर्थ मदिरा भी होता है जिससे नशा चढ़ता है। अज्ञान से भी अहंकार का नशा चढ़ता है और अहंकार से भेद बुद्धि और ममत्व का जन्म होता है। यह ममत्व कैटभ है। तो मधु और कैटभ दोनों अहंकार और ममत्व यानी कि भेद बुद्धि के प्रतीक है और महामाया की कृपा से ही जनार्दन विष्णु इसका नाश करते हैं और जनार्दन विष्णु ही महाकाली है।
कहा गया है, एकेकः शक्ति ही परमेश्वरस्य भिन्ना चतुर्धा विनियोग काले भोगे भवानी पुरुषेषु विष्णु कोपेषु काली समरेषु दीर्घा। तो महाकाली की स्तुति से, इनकी कृपा से, ज्ञान के आविर्भाव से ही अहंकार और ममत्व का नाश होता है। इसी प्रकार दूसरे चरित्र में देवों के तेज से आकारित देवी महिषासुर का नाश करती है और महिषासुर के पहले भी अनेक असुरों का नाश करती है। ये सारे असुर और महिषासुर कामनाओं के प्रतीक और मनुष्य की भिन्न भिन्न दोषपूर्ण चित्त वृत्तियों के प्रतीक है। और देवी की भक्ति से, पराविद्या के आविर्भाव से ही इन भावों का निरसन हो सकता है। तीसरे चरित्र में महासरस्वती देवी है, वो, वो शुंभ और निशुंभ नामक दो असुरों का वध करती है। इसके पहले चंड, मुंड, रक्तबीज, धूम्रलोचन आदि अनेक असुरों का वध करती है। चंड और मुंड दोनों क्रोध और भेद बुद्धि के प्रतीक है। रक्तबीज शब्द में रक्त शब्द का अर्थ लहू भी होता है, आसक्ति अनुराग भी होता है, तो वो आसक्ति का प्रतीक है। और शुंभ और निशुंभ दोनों फल की आसक्ति के प्रतीक है। जब फल की आसक्ति होती है वो शुंभ है, और फल पर अधिकतर अधिकार भावना का भावना आ जाती है, वो निशुंभ है। तो जैसे गीता में जो उपदेश बताया गया है कि फल पर बुद्धि नहीं रखकर सिर्फ कर्म पर बुद्धि रखना, तो यहाँ महासरस्वती है, इसकी चरित्र की देवता है, और विविध देवी चामुंडा और काली सब मिलकर, सारे उसके स्वरूप मिलकर शुंभ और निशुंभ का वध करते हैं। तो भक्ति के द्वारा ही जो ज्ञान प्रादुर्भूत होता है, इससे ही समत्व आता है, समबुद्धि आती है, और माया जनित ये जो षडरिपु है, काम, क्रोध, मद, लोभ और अनेक दुष्ट चित्तवृत्तियां हैं, इनका नाश होता है। तो यहाँ दुर्गा सप्तशती में भक्ति के मार्ग द्वारा अपने आंतरिक दोषों को दूर करके ज्ञान का यथार्थ प्रकाशन होने से मनुष्य में समत्व बुद्धि आती है, और समत्व बुद्धि आने से संघर्ष उत्पन्न ही नहीं होते हैं। तो संघर्ष का आत्यंतिक निरसन बताया गया है। जब शक्ति के प्रदर्शन के लिए बाह्य स्थूल संघर्ष होते हैं तो वो संघर्ष में दूसरे संघर्ष का बीज पड़ा होता है, परंतु जब जरूरी नहीं कि सारी लड़ाई या सारे संघर्ष लड़े ही जाए। मनुष्य जीवन के चार पुरुषार्थों में से मोक्ष की सिद्धि चरम लक्ष्य होनी चाहिए। मोक्ष भक्ति और योग द्वारा सुलभ है। तो देवी महात्म्य में भक्ति का महात्म्य है। सावर्णी सूरथ नामक राजा भक्ति से अपना राज्य प्राप्त करता है और दूसरे जन्म में वो सावर्णी मनु बनता है। वैश्य समाधि है, उसको मोक्ष प्राप्त होता है। किसी भी ग्रंथ का अगर तात्पर्यार्थ देखना हो तो उसके प्रारंभिक और अंतिम पदों को देखना चाहिए। सुमेधा जब अपना व्याख्यान जब सुरथ और समाधि को जब उपदेश देना प्रारंभ करते हैं, तब वो बोलते हैं ज्ञानमस्ति समस्तस्य जंतुर्विषय गोचरे, तो वहाँ ज्ञान शब्द सबसे पहले है। और जब पूरा करते हैं, अपनी अपनी बात पूरी करते हैं, तब उनका वाक्य है तव ज्ञानम भविष्यति। तो यह दुर्गा सप्तशती का तात्पर्यार्थ ही यही है कि माया से मुक्ति पाने के लिए भक्ति द्वारा पराविद्या का, ज्ञान के स्वरूप का प्रकाशन करने का है। तो हमारे वैदिक परंपरा को तो अनुसरण करने वाले ऐसे ग्रंथ हमारे पास है कि जो मनुष्य को संघर्ष का आत्यंतिक निरसन का उपाय दिखाती है। और हमारी Sanskrit साहित्य की प्रतीकात्मक कथाएँ वर्तमान समय के वैश्विक एवं वैयक्तिक प्रश्नों का समाधान करने वाली संस्कृति का निर्माण करने में सक्षम है। इसीलिए वैदिक परंपराओं का अध्ययन वर्तमान समय में करना उचित है। Thank you.